हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से हमारे ट्रेडिंग लर्निंग के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप में से बहुत से भाई लोग कमेंट कर रहे थे कि पंकज भाई Stop Loss क्या होता है, Stop Loss को Trail कैसे करते हैं, तो Stop Loss के ऊपर एक वीडियो बनाओ। तो दोस्तों, दो दिन पहले ही मैं एक Stop Loss के ऊपर वीडियो बनाया था, तो उसमें मैं कॉल ऑप्शन को बाई किया था और उसमें मैं आउट ऑफ the money का ऑप्शन बाई किया था। तो उसमें मैंने Stop Loss को भी लगाया था और Stop Loss को Trail करके भी दिखाया था। तो बहुत सारे भाई लोग ये कमेंट कर रहे थे कि पंकज भाई एक बार आप पुट ऑप्शन को बाई करो और उसमें पहले वाले में आप आउट ऑफ the money को बाई किए थे, तो इस वाले में इन द मनी का ऑप्शन बाई करो और इसमें आप Stop Loss लगाओ और Stop Loss को Trail करके इसमें दिखाओ कि कैसे पुट ऑप्शन में सब कुछ किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं पुट ऑप्शन को बाई करने वाला हूं और पुट ऑप्शन में मैं Stop Loss लगाकर दिखाने वाला हूं और इसको Trail करके भी दिखाने वाला हूं। और सबसे बड़ी बात जो है कि इसमें मैं इन द मनी का ऑप्शन बाई करने वाला हूं। तो सब कुछ लाइव आपको दिखाऊंगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो अभी मैं आ गया हूँ यहाँ पर Angel One के ऐप में और यहाँ पर मैं ऑप्शन चैन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों ये है ऑप्शन चैन Angel One के ऐप में और बहुत ही सिंपल है यहाँ पर, ठीक है। तो इस साइड लिखा है कॉल ऑप्शन और इस साइड में लिखा हुआ है पुट ऑप्शन। तो आप लोग का क्वेश्चन था कि पंकज भाई आप पुट ऑप्शन में बाई करो और इन द मनी वाला बाई करो। तो कॉल ऑप्शन में इधर वाला आउट ऑफ द मनी है और पुट ऑप्शन में इधर वाला आउट ऑफ द मनी है। कॉल ऑप्शन में इधर वाला इन द मनी है और पुट ऑप्शन में इधर वाला इन द मनी है। यानी कि जो कॉल साइड में होता है बिल्कुल उसके अपोजिट में पुट साइड वाला होता है। यानी कि कॉल साइड में जो आउट ऑफ द मनी है वो नीचे रहता है और पुट साइड में आउट ऑफ द मनी ऊपर रहता है, ठीक है। और कॉल साइड में इन द मनी ऊपर रहता है और पुट साइड में नीचे रहता है। तो यहाँ पर जो इन द मनी है पुट साइड में वो इकतालीस रुपया बयालीस रुपया के भाव में अभी चल रहा है। तो इसी के ऊपर मैं क्लिक कर दिया और यहाँ पर बाई पर क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ पर देखो पूछ रहा है लॉट, ठीक है। तो मैं एक लॉट लेने वाला हूँ। तो एक लॉट का प्राइस यहाँ पर देख सकते हो अभी चल रहा है दो हज़ार दस रुपया, यानी कि दो हज़ार रुपये के भाव में चल रहा है। तो मैं मार्केट ऑर्डर पर ही लूँगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बाई पर क्लिक करके यहाँ से कंफर्म पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैं यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक करूँगा तो ये ऑर्डर जो है वो कंफर्म हो जाएगा। तो देखो ये ऑर्डर अभी कंफर्म हो गया है। तो यहाँ पर मैं ऑर्डर में आकर पोजीशन में दिखा देता हूँ। तो यहाँ ओपन ऑर्डर है और यहाँ पर पोजीशन है। तो यहाँ पर अभी मुझे पचास रुपये का लॉस चल रहा है। तो सबसे पहले मैं यहाँ से Stop Loss को लगाऊंगा, ठीक है। तो Stop Loss लगाने के लिए इसी पर मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पर लिखा है Stop Loss, ठीक है। तो Stop Loss के ऊपर क्लिक कर दिया। यहाँ पर देखो लॉट पूछ रहा है, लॉट तो सब कुछ ठीक ही है। तो यहाँ पर ट्रिगर प्राइस में मैं Stop Loss उनतीस पर लगा दिया। उनतीस पर लगाने के बाद मैं कंफर्म पर क्लिक कर दिया, ठीक है।
उसके बाद देखो यहाँ पर ये दिखा रहा है कि उनतीस पर लगा है, अभी मार्केट अड़तीस उनतालीस पर चल रहा है, यानी कि उनतीस पर आएगा तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। यानी कि देखो मैं आज यहाँ पर 500 का लॉस लेने वाला हूँ तो 500 के ऊपर मैं Profit लेना चाहूँगा, ठीक है। और जैसे ही मार्केट यहाँ से अभी मेरे डायरेक्शन में आएगा, यानी कि मार्केट पुट साइड में नीचे आता है तब आपको Profit होता है, तो मार्केट जैसे ही तेज़ी से नीचे आएगा तो मुझे Profit होना शुरू हो जाएगा। तो मैं यहाँ से अपना Profit बुक करूँगा, Stop Loss को Trail करके आपको दिखाता रहूँगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देखो 142, 145, 227, 225, 260 रुपये का Profit चल रहा है और ये बड़ी तेज़ी से Profit बढ़ रहा है, दो सौ तीन सौ तक पहुँच गया है। तो यहाँ पर एडिट ऑर्डर पर मैं क्लिक करके यहाँ से 29 से सीधा यहाँ पर Stop Loss को Trail करने वाला हूँ, ठीक है, क्योंकि मार्केट 45 46 के आसपास में पहुँच गया है, 45 चल रहा है, 46 हो गया अभी। तो ये जो 29 है इसको मैं Stop Loss को Trail करूंगा, क्योंकि मैं यहाँ से सोचूंगा कि अब यहाँ से मुझे लॉस ना हो, तो 48 पर मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। तो मार्केट अभी देखो बड़ी तेज़ी से ऊपर गया, इक्यावन पचपन हो गया, छप्पन हो गया, उनसठ हो गया, तो बड़ी तेज़ी से ऊपर जा रहा है। तो यहाँ पर मैं सीधा 60 कर देता हूँ इसको, ठीक है, 60 कर देता हूँ। जैसे ये 60 पर के आसपास जाएगा तो मैं यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक कर दूँगा और ये 60 को हिट करेगा तो मेरा ऑर्डर जो है वो कंफर्म सेल हो जाएगा। तो यहाँ पे अभी तिरपन चल रहा है, चौवन आ गया, तो मार्केट यानी कि नीचे आ गया। मैं इसको फिर से कम कर देता हूँ, पचपन तक क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर बावन चल रहा है तो तिरपन हो गया। तो यहाँ पर मैं जैसे ही यहाँ पर कंफर्म करूँगा, देखो कंफर्म कर दिया, तो पचपन पर मेरा ऑर्डर पेंडिंग में लग गया है। और जैसे ही मार्केट अभी पचपन तक पहुँचेगा तो ये ऑर्डर ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि मैं इसको एडिट कर दिया हूँ Stop Loss को। तो अभी छः सौ पंचानवे तक Profit चला गया था और मार्केट अभी यहाँ पर देख सकते हो बावन रुपया पचहत्तर पैसा चल रहा है। तो पचपन रुपया अभी हो गया, यानी कि ये हिट हो गया। तो देखो हिट होते ही यहाँ पर सात सौ साठ रुपये का Profit हो चुका है और मैं उनतालीस रुपया अस्सी के भाव में लिया था और यहाँ पर पचपन रुपये में सेल किया हूँ। टोटल बाइंग प्राइस यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर उन्नीस सौ नब्बे रुपये में मैं ख़रीदा हूँ और सत्ताईस सौ पचास रुपये में मैं इसको बेचा हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ से अब चलता हूँ ओपन की पोजीशन में। तो पोजीशन में देख सकते हो यहाँ पर मेरा सात सौ साठ रुपये जो है वो अभी डन हो चुका है।
तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि लाइव मार्केट में कैसे पुट ऑप्शन को बाई किया जाता है, कैसे Stop Loss को लगाया जाता है और कैसे Trail किया जाता है और कैसे इन द मनी का प्रीमियम लेकर हम Profit बना सकते हैं। तो I hope आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी समझ में नहीं आया तो बिना झिझके कमेंट कर देना, मैं आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई देता हूँ।